दोस्तों, आज हम बात करेंगे टाइम बढ़ाने वाली सबसे बेस्ट टेबलेट के बारे में। यौन शक्ति बढ़ाने वाली अधिकतर टेबलेट टाइम नहीं बढ़ाती हैं, सिर्फ शारीरिक तनाव ही लाती हैं, जबकि अधिकतर लोग इस टेबलेट का सेवन इसलिए करते हैं कि इससे टाइम बढ़ेगा। शारीरिक तनाव के लिए काफ़ी कम ही लोग सेवन करते हैं। चालीस परसेंट लोग इस शारीरिक तनाव के लिए सेवन करते हैं, जबकि साठ परसेंट लोग इस चक्कर में उसका सेवन करते हैं कि यह टेबलेट टाइम बढ़ाती है, जबकि निन्यानवे परसेंट टेबलेट टाइम नहीं बढ़ाती है, एक ही दो परसेंट जो टेबलेट होती है जो टाइम बढ़ाती है। तो आज हम उसी टेबलेट के बारे में जानेंगे। एक सबसे बेस्ट टेबलेट आता है टाइम बढ़ाने वाला, उसी टेबलेट के बारे में जानेंगे जो शारीरिक तनाव भी लाता है और आपका टाइम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Manforce Staylong tablet के बारे में, जो टाइम बढ़ाने के लिए सबसे बेस्ट टेबलेट है। मैनफोर्स सौ एम जी, मैनफोर्स पचास एम जी भी टेबलेट आता है। अधिकतर लोग उसी दो टेबलेटों का इस्तेमाल करते हैं, जबकि वो टेबलेट टाइम नहीं बढ़ाते हैं, सिर्फ शारीरिक तनाव लाते हैं। जबकि अधिकतर लोग इस चक्कर में उस टेबलेट का सेवन करते हैं कि वो टाइम बढ़ाता है। टाइम वो कभी नहीं बढ़ाएगा। टाइम बढ़ाने के लिए सबसे बेस्ट टेबलेट है Manforce स्टे लॉन्ग। वीडियो के लास्ट में जानेंगे दोस्तों किस चीज़ के साथ इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपका बढ़ाए। उससे पहले Manforce Staylong tablet की कुछ कॉमन बातें जान लेते हैं। Manforce Staylong tablet Mankind pharma company द्वारा बनाई जाती है। इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें डेपोक्सिटिन 30 मिलीग्राम और सिल्डेनाफिल 50 मिलीग्राम पाया जाता है। सिल्डेनाफिल और डेपोक्सिटाइन का कॉम्बिनेशन इरेक्टाइल डिस्फंक्शन को ठीक करता है। सिल्डेनाफिल पेनिस की मांसपेशियों में मौजूद खून की नसों को रिलैक्स करने में मदद करता है और डेपोक्सिटाइन केमिकल मैसेंजर की तरह काम करता है, जो इरेक्शन के लिए पेनिस के नर्व को स्लो कर उसका टाइम बढ़ाता है, जिससे आपके स्खलन का टाइम बढ़ जाता है और आपका पहले से अच्छा टाइम बढ़ता है। अब बात करें कैसे इस्तेमाल करें कि आपका टाइम ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े, तो इसके लिए आपको इस टेबलेट का सेवन करने से आधा घंटा पहले आपको एक रिवाइटल टेबलेट का इस्तेमाल करना है, क्योंकि रिवाइटल सेवन करने से शरीर में तुरंत एनर्जी मिलती है, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल सही होता है। कॉन्फिडेंस लेवल बढ़िया रहेगा और फिर मैनफोर्स आप स्टे लॉन्ग टेबलेट का सेवन करेंगे तो आपका टाइम और भी ज़्यादा बढ़ेगा। एक तो एक टाइम बढ़ाने वाली टेबलेट, उसके बाद कॉन्फिडेंस लेवल भी बेस्ट रहेगा तो आपका टाइम ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगा। ManforceTablet का सेवन आप खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं। आधा घंटा पहले करना है या अपने डॉक्टर के सलाह अनुसार करें इसका सेवन। यह टेबलेट शीघ्र पतन और स्वप्न दोष में इस्तेमाल की जाती है और इन्हीं दोनों में इसका रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। Manforce Staylong tablet की साइड इफेक्ट की बात करें दोस्तों तो चक्कर आना, सिर भारी होना, भ्रमित होना, नींद आना, धुंधला दिखाई देना आदि हो सकते हैं, लेकिन इनका असर एक से दो घंटे तक ही रहता है। अगर इससे ज़्यादा आपको असर दिखे तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। ये सब अंग्रेजी मेडिसिन और इनके साइड इफेक्ट, जो कोई भी आप यौन शक्ति वाली मेडिसिन लेंगे उनके साइड इफेक्ट हल्का फुल्का रहते हैं अगर आप गलत इस्तेमाल करें तब। ख़ास तौर पर अगर आपकी एज कम है और आप ज़्यादा मात्रा में सेवन कर रहे हो, इसका सेवन कर रहे हैं तो आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है। इसीलिए कभी भी इन सब दवाओं का सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और फिर इसका इस्तेमाल करें। आजकल तो लोग धड़ल्ले से इसका सेवन कर रहे हैं, लेकिन अगर आपको इस्तेमाल करना हो तो डॉक्टर से सलाह ले लें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।